हेलो इस्टूडेंट मैं मनोज कमार सिंग आप सभी का स्वायत करता हूँ स्पार्क इंस्टूट के ऑफिशल यूटूब चैनल पे तो जैसा आप लोग को पता है कि अभी हम लोग की सीरीज चल रही है मैट्स फ्री सीरीज फॉर बील डबलू तो इससे पहले के चैप्टर्स आपको प्लेलिश में मिल जाएंगे आपको कम्प्लीट मैट्स लेवस के लिए परिशानों निजरुत नहीं है इस पार्क इंस्टूट की तरफ से बिलकुल फ्री आफ कोश्ट आपको दिया जा रहा है ठेक है तो आज हम लुग पढ़ने वाले triangles के बारे में triangle से related जो भी कॉश्टन हम से पूखता है तो basically हम से कौन-कौन से triangle की बात कर्ता है स्कैलन triangle की बात करता है एक्विलेर्टल triangle की बात करता है ISO-cellus triangle की बात करता है और राइट angle triangle की क्या-क्या property होती है हैं और क्या इनके फंडे यूज किये जाते हैं तो चलिए देखते हैं तो भाई सबसे पहले देखो हमारे सामने आता है ट्रेंगल कौन सा है स्कैलेंड ट्रेंगल ओके इसकी क्या प्रोपर्टी होती है all sides are different ओके all sides are different ठीक है अब इसमें एक term यूज होता है semi perimeter semi perimeter ठीक है जिसको हम किस से represent करते हैं s से और अब जैसा की नाम है semi means perimeter का आधा तो perimeter क्या होता है sum of all sides अगर suppose करते हैं यहाँ पे side a, b, c है तो इनका semi perimeter क्या हो जाएगा just how जो की यहाँ written है ओके यहाँ पे heroes formula म्यूज करते हैं इसके area के लिए तो अगर area of scale and triangle की बात करें तो this is s, s minus a, s minus b, s minus c and यह जो area का formula होता है area half base into height यह standard area formula किस का होता है? triangle का होता है and कई बार हमसे question पूश देता है तो अगर हम इसको थोड़ा सा rearrange करके लिखें तो क्या हम ऐसे भी लिख सकते थे? a plus b plus c is equal to 2s तो आप कैसे identify करोगे कि यह scale and triangle है अगर सभी sides different है तो आप कहोगे यह कैसा triangle है? scale and triangle है अच्छा है कई बार ना right angle triangle scale and triangle की form में दिखता है तो मैं बता हूँगा आपको कैसे उसको identify करना है ठीक है तो I think यह आपको clear होगा यह formula है important formula for scale and triangle area का formula this is the perimeter formula and this is semi perimeter okay now come to the equilateral triangle so how do we identify that this is the equilateral triangle if all sides are equal for a triangle it means there are three sides if we have three sides like this A, B, C, A, A, A what does it mean? it means all sides are equal here so यहाँ पर हम कह सकते हैं A, B is equal to B, C is equal to C, A सभी sides पराबर हैं तो यह कैसा triangle होगा? यह equilateral triangle होगा okay equilateral triangle तो यहाँ पर A क्या represent कर रहा है? side को represent कर रहा है height क्या है? height और altitude अच्छा अब एक बात यहाँ पर ध्यान दिजेगा equilateral triangle की जो height निकलती है 90 degree पर होती है कई बार question ऐसा पूजता है और यह जो height होती है इसकी यह क्या करता है? half and half में divide करता है root 3 by 2 into side होता है clear है? आप से area पर बात करेगा तो area of equilateral triangle का formula root 3 by 4 side square होता है okay perimeter क्या होगा यहाँ पर? तो perimeter आता है this is 3A अच्छा आपने पढ़ रख़ख़ है एक बार आपको recall करा देता हूँ इसी में कई बार अंदर की और एक circle draw करवा देता है जिसको हम कहते है in circle इसकी in radius का formula होता है in radius this is A upon 2 root 3 अब एक circum circle होता है इसे बाहर की और circle बन रहा होता है तो इसका formula होता है circum radius this is A upon root 3 and equilateral triangle की circum radius और in radius के बीच ratio 2 is to 1 का होता है यह कुछ important चीज़े हैं जो हमें पता होनी चाहिए ठेक है तो एब आप फिर से recall करते है equilateral triangle को हम कैसे identify कर सकते हैं अगर सभी side equal है तो अगर बोल ला है equilateral triangle है means all side equal होंगी फिर आप से उस पर height की बात कर सकता है तो height का formula क्या होता है root 3 by 2 into side होता है area क्या होता है root 3 by 4 into side square होता है perimeter क्या होता है thrice of side होता है in radius क्या होता है a upon 2 root 3 होता है circum radius क्या होती a upon root 3 circum radius और in radius के बीच relation क्या होता है 2 is to 1 का होता है ठेक है और एक और बात यह जो आपकी height होती half and half में divide करती है अगर और यह 90 degree पे पढ़ती है ठेक अब बात करते है isoseles triangle की sorry तो isoseles triangle होता है जहां पे when two sides are equal अगर two sides equal होती है तो हम इसको कहते है कि isoseles triangle like here a b c तो यह दो equal sides है represent हो रहे हैं किस से a से और a से यह non equal side है तो यह base represent हम कर रहा है b से तो यहां पे formula क्या बन जाता है height का formula होता है this is 4a square minus b square by 2 okay and area होता है this is one fourth into b यह b क्या होगा non equal side लेना होगा n root 4a square minus b square a क्या होगा equal sides होगी ठीक है कई बार confusion हो जाता है तो इसको confuse नहीं होना है अपने को perimeter is twice of a plus b होता है ठीक है यहां तक ही बात हो गई तो यह formula again एक पर revise करते है isocellus triangle हम कैसे identify करेंगे अगर किसी triangle में दो sides equal है अगर हम से बोलता है यह isocellus triangle है तो हमें दिवांग लगाना होगा अच्छा दो sides इसमें बराबर होगी एक non equal side होगी and height का formula क्या होता है 4a square minus b square upon 2 जहां पर a किसको represent कर रहा है equal sides को और b represent कर रहा है non equal sides को area क्या होता है 1 by 4 into base into square root of 4a square minus b square perimeter क्या होता है twice of a plus b होता है ठीक है and in last right angle triangle इसमें क्या होता है एक आपका जो angle होता है 90 degree होता है suppose a, b, c तो इस पे ये वाली side depend करता है कि आपके angle of inclination पे अगर ये angle of inclination है तो इसको हम assume करते है perpendicular and ये होगा base लेकिन अगर ध्यान देना अगर आप angle of inclination यहाँ पे बना रहे हो angle of inclination यहाँ पे बना रहे हो तो अगर ये phi है तो phi के according अब हम देखेंगे तो भाई हम देखेंगे कि phi के सामने कौन सी side इस phi के लिए ये perpendicular हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा base हो जाएगा ठीक है तो ये जो perpendicular हो base अक्सर लोग यह कहते हैं कि सब ये सामने वाली side हमेसा perpendicular होगी ये जरूरी नहीं है depend करता है अप कहां से देख रहो अगर आप यहां से देख रहो तो सामने वाली side perpendicular है अगर आप यहां से देख रहो तो ये सामने वाली side perpendicular है तो depend करता है perpendicular and base किस पर आप देख कहां से रहो angle of inclination क्या है ठीक है ये वाली साइड हमेशा fix रहती है इसको आप hypotenuse कहते हो ठीक है hypotenuse ये आपे भी hypotenuse ही रहने वाला है अब एक बात ध्यान देना इन right angle triangle हम कह सकते हैं right angle triangle hypotenuse is the longest side ये सबसे बड़ी side होती है hypotenuse जो होती है ठीक है अब एक property और follow करता है ये पाइथागोरस theorem को follow करता है पाइथागोरस theorem क्या होता है hypotenuse का square is equal to perpendicular का square plus ds का square ओके इतनी बात ध्यान रहेगी अब एक कुछ में important चीज़़गी I hope ये चीज़ सारी चीज़़गे आपने note कर लियोंगी क्योंकि मैं अब इसको erase करूंगा अब मेरे पास कुछ आपके लिए triplets हैं जो direct अगर side आपको कभी भी दिख जाया तो आप कह देना कि ये क्या है ये आपके right angle triangle को ही represent करेगा क्यों? क्योंकि अगर आप perpendicular और base के square को जोड़ोगे तो hypotenuse के square के बराबर होगा ठेक है? एक मिनट मैं निकाल लो तो देखिए सबसे पहले 3, 4, 5 अगर आप 3 का square प्लिस 4 का square करोगे तो 5 के square तो ये right angle triangle होता है इसी तरह मैं लिख दे रहा हूँ ये याद जरूर रखनी अपने को 8, 15, 17 ठेक है? कोई miss ना हो जाए इसलिए मैं देख के link दे रहा हूँ आपके लिए 37, 20, 21, 29 ये जरूर इतना नहीं जाएगा आपने 5, 12, 13 9, 40, 41 13, 84, 85 and 28, 45, 53 7, 24, 25 and 11, 60, 61 इतने याद कर लो आप ठीक है? इतने तो आपको याद ही होने चाहिए अगर इतने याद है तो भाई बहुत हो जाएगी आपकी आप बहुत से चीज़ों को आसानी से solve कर पाऊगे ठीक है? I think कोई miss नहीं हुआ है important अच्छा एक और चीज़ देख ले ना अगर 3, 4, 5 यह basic होता इससे चोटा ने इसमें आप किसी भी number का multiply करते जाओगे ना तो automatically क्या हो जाएगा? triplet में change होगा तो suppose करो अगर यहाँ पे 6 का multiply यहाँ भी 6 का, यहाँ भी 6 का तो यह क्या हो जाएगा? 18, 24, 30 तो देखो यहाँ पे आपको clearly दिख रहा है यह भी क्या एक्ट्रिप्लेट है? आप चेक कर सकते हो इस चीज़ से ठीक है? और एक और होता है important वो भी मैं लिख दे रहा हूँ तो इतने जो ट्रिप्लेट मैंने लिख आए इनको जरूर आप याद कर लो प्रहत करने मतलब यह होता है कि आप डेली अगर प्रैक्टिस करोगे लिखके कि हाँ यह होते है तो आपको याद हो जाएगा आप रट्टा लगाओगा नहीं याद होगा क्यों IMPORTANT है किए फॉर्टेफ करोगे ट्रेंगल डिया होता थीरेंगल डिया तो लिख क्ट क्यों अगर आप इस वाले में यस सॉलफ करर्ने जाएगा तो बहुत नंदी ओजाएगा ठीक है तो आपको देखो या समय बच्चे का और examiner जान बूच के ये देता है कि बच्चे क्या करें skeleton वाले formula से इसको solve करें और time लगा है तो आपको ये याद रखके चलना है कि ये important triplets है अगर ये याद है तो direct इनको देख के आप बता सकते हो ठीक है भाई कोई doubt नहीं इसमें चलो बारी बारी question करते हैं अच्छा एक और हमारे पास बच गया आईसो सेलेस right angle triangle ठेक है ये क्या होता है आईसो सेलेस right angle triangle में ये दोनों sides क्या हो जाती है A, B, C ये दोनों side बरावर होती है मतलब base और perpendicular बरावर हो जाता है तो यहां पे हम कह सकते हैं कि जो हमारा D होगा ये D की value हमेशा कितनी होती है A root 2 होती है ठीक है और area कितना निकलता है यहां पे हमेशा 1 by 2 into A square clear एतनी बार अच्छा देखो एक चीज आप समझ सकते थे हैं आपे कि अगर आईसो सेलेस right angle ठेकल है आप थोड़ा से दिमाग लगाते हैं तो आप कहते हैं इनके बीच का ratio 1 is 2, 1 is 2 root 2 है तो suppose अगर करो यहां पे आपको 10 देता यहां पे 10 देता तो आप कहते हैं कि भाई 1 unit 10 के बराबर है तो यह किस के बराबर होगा 10 root 2 के बराबर तो यह ratio याद रखिएगा कि आईसो सेलेस right angle triangle की जो side का ratio होता है वो कितना होता है 1, 1 root 2 होता है ठेक है clear है यहां तक की बात चलिए next देखते हैं अब अगेन एक question है भाई हमारे पास what is the area of triangle whose sides are 84, 80 meter and 52 meter अब जिनको नहीं पता वो कहेंगे भाई सारी side different है तो this calendar triangle है लेकिन मैं कहूंगा एक बाद check कर लो कि कहीं यह आपका right angle triangle तो नहीं है तो क्या करोगे 84, 80 and यहां से क्या 52 ठेक है अब अगर हम लोग यहां से इसको solve करें यह check करते हैं right angle triangle है कि नहीं तो देखो 4 से कट जाएगा 2, 1 20 and यह 13 अब यह आगे नहीं कट सकता क्या यह triplet है कि नहीं है आप यह सोचो अगर आपको पता हो तो चलो check कर लेते हैं मेरे खाल से है एक बार आपको दिखाता हूँ check करो कहीं पे दिख रहा है क्या यह है कि नहीं यहाँ पे हमने नहीं लिखा है लेकिन यह triplet है चलो देख लेते हैं प्रॉपर्टी को लगा के भाई सबसे बड़ी प्रॉपर्टी 21 का square कितना होता है 4, 4, 1 20 का square कितना होता है नहीं एक मिनिट मैं कुछ गलत कर रहा हूँ क्या यह triplet है कि नहीं I don't think so यह triplet नहीं होगा क्योंकि ऐसा कुछ हमारी प्रॉपर्टी फॉलो कर नहीं रहे अगर नहीं है तो चलो देख लेते हैं प्रॉपर्टी चार दुनिया चार दुनिया तेरा चॉक बाउन तो अग इसका square इन दोनों के square किसम के बराबर होना चाहिए था लेकिन यह ऐसा है नहीं तो इसका मतलब यह triplet नहीं है तो क्या करोगे solve कर लेते हैं area निकालना है तो s is equal to क्या होता है इस केलन की property से करना ही पड़ जाएगा 52 divided by 2 तो यह कितना होगा 4, 2, 6 8, 8, 16 16 and 5 तो यहां से 108 आया अब property क्या होती है area of scale तो देखो एक बद चेक जरूर कर लेना right angle triangle के लिए मैं कर रहा होगा अगर चेक कर लोगे थोड़ा समय बच जाएगा otherwise यह तो करना ही पड़ेगा 108 108 में से 84 माइनस कर देते हैं कितना आ जाएगा इसको यह से लिख सकते हैं 108 माइनस 84 108 माइनस 80 108 माइनस 52 तो यहां से इसको लिख सकते थे 108 into 16 and 8 कितना हो जाएगा this is 24 and 28 into इधर से 48 48 and 8 कितना हो जाएगा 56 हो जाएगा तो यहां से इसको ब्रेक कर लेते हैं 12 into 9 12 into 2 7 into 4 7 into 8 अब जो जो कपल बन रहा हूँ पेर बन रहा हूँ उसको अटा दो यह 12 बाहर आ जाएगा 9, 9 से 3 बाहर आ जाएगा दो जो होता जाएगा उसको लिखते जाओ अब यहां से 4, 2's are 8 and 8 बाहर आ गया यहां से 7 आ जाएगा अब हमें multiply करना है 12, 3's are 36 36 into 8 8, 6, 8, 4, 8, 24, 24, 28 अब यहां 7 का multiply 7, 8's are 56 7, 8's are 56 6 and 5, 61 7, 2's are 14 14 and 6, 20 तो इसमेंस हमारा एरिया कितना होगा 2, 0, 1, 6 मीटर स्क्वाइर ओके तो यह राइस कैलन का इस कैलन से पहले मैंने एक बार कहा आप चिक जरूर कर लेना कि कहीं यह आपके राइट एंगल ट्रेंगल की तो triplet नहीं अगर नहीं है तो फिर भाई आपको करना ही पड़ेगा I think यह चीज आपको समझ में आई होगी ठीक है मैंने क्या किया मैंने सबसे पहले semi perimeter निकाला then उसके बाद formula क्या था area का एक बाद फिर से मैं लिख दे रहा हूँ आपके लिए s, s minus a, s minus b, s minus c यह a था, यह b था और यह c था ठीक है सारी values को मैंने put किया भाई मुझे area मिल जाएगा अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कह रहा है यहाँ पे question two poles 15 meter and 30 meter high stand upright in a playground if their feet be 36 meter apart find the distance between their top इसका क्या मतलब है एक पूल या ऐसे था एक पूल ऐसे था दोनों के बीच का distance कितना है 36 meter है यह पूछ रहा है आप से ठीक है तो एक बाद तो इसको ऐसे बना सकते थे तो अगर ध्यान देते हैं लोग तो यह एक right angle triangle ही है ऐसे आपको अगर यह A है यह B है यह C है अब मैं थोड़ा से इसको separate बनाता हूँ ताकि आपको अच्छे से दीखे यह A, B, C हमसे क्या पूछा है भाई AC की value मतलब hypotenuse पूछा है clear है अगर मान के चलते हैं यह perpendicular है और यह base है तो भाई यह straight खड़े है तो यह 90 है तो यह भी 90 है इस वज़े से right angle triangle अब मैं property पता है perpendicular का square plus base का square is equal to hypotenuse का square यह होता है सारी value को put कर देते हैं तो भाई देखो perpendicular कितना है 2 poles 15 meter and 30 meter height अगर यह 15 meter था और यह 30 meter है तो इसका मतलब यह वाली length कितनी होगी तुम का होगे सर 15 meter इसका मतलब perpendicular 15 था अगर यह 36 है तो यह भी 36 होगा किके put कर देते हैं यह base 36 यह 15 का square plus 36 का square is equal to अगर इसको solve किया जाए तो 15 का square 225 होता है 36 का square होता है 14 का square 96 carry किया 1 25 में से 14 minus कर दिया जाएगा तो 9 and 1 0 इतना जाएगा अगर इसको solve करें तो यह कितना जाएगा 6, 5 11 9 and 2 11 and 12 carry किया 1 10 and 2 10 and 2 12, 12, 12, 1, 13 ठीक है 1, 3, 2, 1 इतना जाएगा तो यहाँ से अगर हम लोग hypotenuse का लें hypotenuse का square तो this is 1, 3, 2, 1 एक बाद चेक कर लेते हैं 36 का square मैंने आपको बताया this is 36 into 36 which is 129 sorry, sorry, sorry मुझसे गलती हो गई this is 1296 लोग कैसे करते हैं एक बाद यह भी बता देता हूँ base 50 method अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक बाद पढ़ लेना 14 का square कितना होता है 196 196 यहां रखा यह 1 carry हो जाएगा अब 50 से 14 का difference था तो 25 में से 14 मैंने ultra subtract कर दिया that's why मुझसे गलत मिला यह 11 होगा, 1 carry होगा this is 12 तो 1296 आता sorry, 1296 तो यहां पर put कर देते हैं अब अगर 1296 है हमारे पास this is just a minute plus 225 तो यह कितना जाएगा this is 1521 तो यहां से अगर इसको put कर देते हैं तो देखो हमारी value कितनी मिलती है तो this is just a minute 1521 then hypotenuse is equal to square root 1521 अब depend करेगा आप से question answer किस form में पूछा है तो जिस form में पूछा हो उस form में आप अपना answer दे दीजेगा अगर बाहर कुछ square root के आ रहा होगा तो इसको ले लिजेगा अगर इसी form में पूछ रहा है तो इस form में इसको रखेंगे ओके यहां तक कोई doubt नहीं होगा I think ठीक है चलिए next करते है अब यहां पर एक question दे रखा है अपने को the side of triangles are 25, 39 and 56 meter respectively कुछ ऐसे and find the perpendicular distance from the vertex to the side A B C यहां आपसे यह 56 है suppose कर लेते हैं 25 है यह 39 है clear है अब आपको यह height बतानी है इसकी यह distance कितनी होगी ठीक है इसको आप लोग एक बार जरूर solve करना ठीक हो solve करके comment section पर जरूर बताएगा एक question आपके लिए है यह क्योंकि इतना ज़्यादा बहुत hectic question नहीं है कि आप नहीं कर सकते हो आप आसानी से इस question को solve कर सकते हो आप एक काम करना है मैं hint देता हूँ half base into height को युच करना है standard area formula को area आप निकाल सकते थे यहाँ से तीनों side से अभी बताएगा scale and की formula से ज़स्ट आपको सारी value पुट करके height की value निका लें वाट try करिएगा कोसिस कीजेगा कि comment section पर आप जरूर comment करें ठीक है अब भाई देखो अगर यह इस question को देखो गए तो जान बूच के आपको देखेगा option अभी तक मैंने किसी भी questions में option नहीं दे थे यहाँ क्यों दे रहा हूँ उसको भी explain करता हूँ कहता है the integral base of an isocellus triangle can be whose area is 60 square centimeter and the length of one of the equal side is 13 centimeter इसका क्या मतलब है हमारे पास isocellus triangle था यह a, b, c equal side यह 13 है ठीक है यह भी 13 है हमें यह base बताना है अब हमें पता है जो area का formula होता isocellus triangle half b into 4a square minus b square अगर सारी value पूट कर दे already हमें 60 दे रखा था 1 by 4 into b हमें find out करना है 4 a की value कितनी है this is 13 square minus b square then यह 6 into 4 which is 240 b into 4 into 169 minus b square 240 is equal to b into so 4 nines are 36 carry 3 6 fours are 24 24 and 3 27 carry 2 4 ones are 4 and this is 676 okay कोई doubt यहां था minus b square अब अगर दोनों तरफ square करते हैं तो square करने पे कितना होगा 240 into 240 is equal to b square minus 6 76 minus b square यही आएगा ठीक है अब देखो में करना क्या है अब क्यों मैंने यहां option लिखे हैं क्योंकि देखो बिना option के अगर इसको solve करने जाते ना तो बहुत hectic question हो जाता आप से यह solve नहीं होता ठीक है तो एक बात समझना यहां पे अगर मैं 240 का square करूँगा sorry 24 का square which is 576 होता है ठीक है 24 का square कितना होता है 576 होता है यह कुछ ऐसा आजाएगा अब एक बात समझना यहां से अगर मैं बारी बारी यहां से option से उठा के b की value रखो मुझे 576 जिससे मिल जाएगा वही मेरा answer सही हो जाएगा ठीक है तो देखो मुझे clearly दिख रहा है अगर 10 रखता है यहां पर 10 का square 100 76 minus 100 576 देखो यहां से match कर जाता 576 into 00 होत जाता यहां से यह भी match कर जाता कौन सा option match होता option b अगर आप यहां option से नहीं जाते तो इस type के question में आप कहां तक इसकी quadratic equation solve करते आप परिशान हो जाते हैं question छोड़ देते तो इस case में ऐसा नहीं करना अगर कभी भी ऐसी quadratic equation की form बने final तो हमें इसा by option values को आप क्या करोगे put करके देखोगे ऐसे आप question आसानी से कर सकते हो ठीक है अब भाई देखो यहां क्या पूछना चाहरा है if side of triangle is double then increase in area of the triangle ठीक है तो एक बात बताओ यह percentage मैं actually पूछना चाहता है आपको एक basic सा example practical दिखाता हूँ suppose A B C अगर मैं आप से कहूँ कि मेरे यहां पे जो side है तो यह हमारा होए 1 suppose कर लेते है 1 तो area कितना होगा अगर इसको मान के चलते हैं equilateral triangle है ठीक है तो area होगा root 3 by 4 1 का square which is root 3 by 4 अब ना अगर मैं side को double कर देता हूँ तो 2 2 root 2 अब मेरा area कितना होगा this is 2 का square तो यहां solve करने पे root 3 आएगा तो अब एक बाद बताओ पहले area इतना था अब area इतना है कितना बढ़ गया area यह देखते है root 3 minus root 3 by 4 upon कहां से बढ़ा है root 3 by 4 से बढ़ा है into 100% ऐसे ही निकालोगे देखो अभी हम इसको direct छोटा कर देंगे तब आपको लगेगा ने की क्यों एक practical tip दिखाने के लिए कि ऐसा होता है यह आ जाएगा 4 root 3 minus root 3 upon root 3 into 4 into root 3 into 100% इससे एकटा and 3 into sorry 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 मैंने गलत काट दिया actual मैं देखो पढ़ाते समय होता क्या है न दिलिखना कुछ चाहो बोल कुछ देता है यह वाला कटता है तो यह कितना आ जाता 300% area increase अब देखो exam में तो हम इतना नहीं करेंगे exam में कैसे करेंगे exam के लिए आप आपको बताता हूँ एक बाह बता area जो होता है वो किस पर depend करता है side into side पे direct approach सीखना अगर आपका side double हो रहा है तो area क्या हो जाएगा area just उसका square होगा side का double कर दो 1, 4 कितना area बढ़ा है आपका होगे 3 बढ़ा कहां से बढ़ा है वहां से बढ़ा तो 1 यह जो 3 यह 1 का कितना time है 3 time 3 time मतलब 300% अगर 4 time सोता तो 400% अगर आप चाओ तो solve करना अब area मेरा 3 increase हुआ है कहां से 1 से in 200% direct answer 300% आता बात clear है इतनी ठीक है दो इस तरह से आप direct approach लगा के सोच सकते हो कि यह questions ऐसे होंगे अब देहों क्या कह रहा है कह रहा है if the altitude of an equilateral triangle is 2 root 3 what does it mean यहां एक triangle हमें दे रखा है a, b, c यह height की value में दे रखा है 2 root 3 हमसे area पूछ रहा है तो भाई area जब तक formula नहीं पता होगा कुछ नहीं कर सकते root 3 by 4 a square तो देखो अब हमें a निकालना होगा a कैसे निकलेगा वो हाइट से निकलेगा height का formula होता है root 3 by 2 into a तो अब यहां पर put कर दे root 3 by 2 into a this is 2 root 3 इससे यह cancel out a की value कितनी होगी 4 अब हम आसानी से area बता सकते है root 3 by 4 4 square root 3 by 4 4 square 16 this is 4 root 3 so यह हम कह सकते हैं कि हमारा कितना area आजाएगा this is 4 root 3 अगर जो भी unit होगी centimeter square या कुछ भी तो देखो आप बेसिकली आपनी चीज़ देखिऊंगी सारी चीज़ें में inspiration में formula based है तो formula याद करना जो भी मैंने स्टार्टिंग में सारे formula यह आपको बताए हैं यह सारे formula आपको अच्छे से याद होने चाहिए ठेक हैं बिना इसके आप questions नहीं कर पाओगे में dear तो इस चीज़ में थोड़ा सध्यान रखेंगे ठेक चलो एक और question ही आप करते हैं find the area and perimeter of an isocellus triangle whose equal side are 5 cm and base तो यहां से दिखो में A की value 5 दे रखी है B की value 6 तो हमें पता है perimeter तो आसान होगा perimeter में तो कोई खेल नहीं है आपर this is twice of A plus B 2 into 5 plus 6 यह कितना है अगर 16 cm perimeter हो गया area का formula देखो question क्यों हो पा रहे है क्योंकि formula पता है area होता है 1 by 4 into B 4A square minus B square तो अगर इसको देखो यहां solve करें B की value 6 है A की value A हमेशा क्या होता है जो equal sides होती है isocellus में उसको ध्यान रखना है 4 into 25 minus 6 square 1 by 4 into 6 100 minus 36 तो यह होता है 64 and under root 64 इसको आप ऐसे लिखोगे ना भई 25 4 is a 100 6 square 36 100 minus 36 we get 64 so 1 4 into 6 and this can be written as 8 so 2 times so we can say that the area of this isocellus triangle is 12 centimeter square okay again देखो यहां पर आपका formula ही role play कर रहा है तो आपके exam में ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा simple सी चीज़े रहेंगी बस formula में अपने को put कर देना है और हमें answer निकाल देना है ठीक है यहां पर देखते हैं find the area and perimeter of triangle whose sides are 17, 8 and 15 तो मैंने कहा था अगर तीनों side different देखे तो एक बाग कोसिस करना सोचने की क्या यह आपके right angle triangle है तो हाँ बिलकुल 8, 15 और 17 right angle triangle होगे क्यों 8 का square 64, 15 का square 225, 17 का square 289 अगर इन दोनों को add करेंगे तो हमको क्या मिल जागा 289 it means यह जो side है किसकी है right angle triangle की है तो भाइट perimeter में तो कोई दिकती नहीं थी perimeter क्या हो जाएगा sum of all side 8 plus 15 plus 17 okay so 15 plus 8 23, 23 and 10, 33, 33 and 7, 40 cm यह तो आ गया भाई हमारा perimeter area क्या होता है area होता है half base into hypotenuse को नहीं लेते हैं जो सबसे बड़ी side होती हो hypotenuse इसको नहीं लेना है तो इन दोनों को consider करना था सिर्फ half 8 into 15 तो 15 for just this is 60 cm square तो यह हमारा answer आ जाए तो मैंने फिर से कहा अगर different side दिखें सारी तो एक बार check जरूर करेंगे क्या यह right angle triangle है कि नहीं अगर right angle triangle होगा तो बहुत आसानी से area निकल जाएगा ठीक है सो आज के लिए इतना ही रखते हैं एक बार आपको बता देता हूँ अपने institute के बार जो लोग नए हैं हमारे यहां bank, jkssb, ssc and all state level की preparation कराई जाती है जिसमें sub inspector, state level jute, nap, तसीलदार, पटवारी, junior assistant, blw सबसे खास बात यह कि every Tuesday fresh batches start होते हैं आप online भी पढ़ सकते हो अगर आप physically नहीं आ सकते हो तो आप हमारे center पे तो आप online भी हमसे पढ़ सकते हो offline भी हमारे batches available हैं तीन दिन का demo free मिलता है आप इस number पे contact करके details ले सकते हो एंड देखो आप यह सब कुछ जान सकते हो एक बार बात कीजिए कि how to crack government exams तो कितने सारे government exams हैं हमें तो सिर्फ एक चाहिए न और experience faculty की बात करने तो सारी faculty अच्छी खासी experience है सबको अच्छा कासा experience है ऐसा नहीं कि कोई कल से पढ़ाना है श्टार्ट कर रहा है काफे time से लोग teaching कर रहा है तो उनको पता है क्या exam में आता है देखो आपकी रहा कैसे आसान होगी हमको यह पता है किस type के question exam में आ सकते हो क्या best way क्या approach होनी चाहिए तो आपका time बचाते है ठीक है चालिए यह हमारे selected students हैं जो different environment sectors में placed हैं इसे में job कर रहे हैं हम online play store पे भी available हैं आप search करोगे spark institute तो मारा app मिल जाएगा क्या फाइदा है आप यहाँ free daily quizzes देख सकते हो jk ssb, jkpsi, sseo banking and one mock free for all exam मिलेगा और यहाँ पे आपको 30 plus mock test मिलेगा बिलकुल real life आपको लेगा कि आप exam में ऐसे ही question तो देखते हो उस type के questions मिलेगे पता क्या है हमारा address क्या है opposite science college canal road ओके आज के लिए इतना ही स्वस्त रहें पढ़ते रहें thank you